नोएडा के आर्मी पब्लिक स्कूल में बीते दिन से कथित तौर पर पाकिस्तान खुफिया एजेंटों के लगातार फोन्स और व्हाट्सएप मैसेजेस आ रहे हैं, जिसे लेकर चिंताएँ आर्मी स्कूल में बढ़ गई हैं। जाहिर तौर पर आर्मी स्कूल की प्रशासन द्वारा सतर्क रहने के लिए एडवाइजरी पेरेंट्स को भेजी गई है, जारी की गई है, जो हमारे सूत्रों ने बताई है। हालाँकि पेरेंट्स और प्रशासन स्कूल का फिलहाल बात करने के लिए तैयार नहीं है, सीक्रेसी मेंटेन करने के लिए कहा गया है। और तस्वीरें हम आपको आर्मी स्कूल से ही दिखा रहे हैं। ये नोएडा का सेक्टर सैंतीस है, जहाँ पाकिस्तान खुफिया एजेंट खुद को स्कूल के टीचर या कोई जानने वाले बताते हैं। अभिभावकों से अपने बच्चों को नई क्लास में व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा बनने के लिए OTP भेज रहे हैं। स्टूडेंट्स की, उनके परिवार की डिटेल्स, साथ ही स्कूल की डिटेल्स इन नंबरों के द्वारा अलग-अलग तरह से मांगी जा रही है। लिहाजा स्कूल ने एडवाइजरी पेरेंट्स को जारी की है और उन्हें सतर्क रहने के लिए कहा है कि कोई भी डिटेल्स अननोन नंबर पर अनजान व्यक्ति को शेयर बिल्कुल ना करें। इसी के साथ में देखिए, आपको याद दिला देते हैं कि दिल्ली के इंडियन स्कूल में 12 अप्रैल को और 12 मई को दिल्ली के ही दिल्ली पब्लिक स्कूल में बॉम्ब बॉम्ब से उड़ाने की धमकी मिली थी। दोनों ही स्कूल में सर्च ऑपरेशन किए गए थे, जांच पड़ताल की गई थी, मेल से मिली धमकी को फर्जी करार कर दिया गया था। लेकिन अब नोएडा के आर्मी पब्लिक स्कूल, जिसकी तस्वीरें आप इस वक्त देख रहे हैं, यहाँ कथित तौर पर पाकिस्तानी खुफिया एजेंटों से जो कॉल मैसेजेस आ रहे हैं वो बच्चों की सुरक्षा और पेरेंट्स की चिंता को साफ तौर पर बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। लगातार इस तरह की जो धमकियां स्कूल्स को लेकर आ रही हैं, जाहिर तौर पर वो चिंताएं स्कूल प्रशासन की भी बढ़ा रही हैं, उन तमाम अभिभावकों की भी बढ़ा रही हैं जिनके बच्चे इन स्कूलों में पढ़ रहे हैं। आज भी स्कूल जो है वो चल रहा है, सुबह से ही छोटे-छोटे बच्चों के, सीनियर बच्चों के यहाँ पर आने का दौर शुरू हो चुका है। अभी फ़िलहाल क्लासेस चल रही हैं। हमने लगातार पेरेंट्स से, प्रिंसिपल से बात करने की कोशिश की है, लेकिन फ़िलहाल स्कूल प्रशासन और पेरेंट्स चुप्पी साधे हुए हैं और ये कहते हुए चुप्पी साध रहे हैं कि पूरा मामला बेहद सेंसिटिव है और इस मामले में सीक्रेसी मेंटेन करना ज़रूरी है। कैमरा पर्सन रोहित के साथ जातिका सिंह, एबीपी न्यूज़, नोएडा।